हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 आधुनिक विश्व का यूनिट सिक्स पढ़ने जा रहे हैं। ये एक शॉर्ट वीडियो होने वाली है जिसके अंदर में हम जानेंगे कि यूनिट सिक्स के अंदर में कौन-कौन से चैप्टर आते हैं, उसके ऊपर में कौन-कौन से टॉपिक्स बनते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं Exam के अंदर में और उसका पैटर्न क्या हो सकता है और उन क्वेश्चंस का आंसर हम किस प्रकार से लिखेंगे, इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये MA History MHI-02 का यूनिट सिक्स है जिसके अंदर में हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय संबंध के, ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशनशिप की। टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिसके अंदर में पहला जो हमारा चैप्टर आता है, बीसवां चैप्टर, राष्ट्र राज्य व्यवस्था के बारे में हम बात करते हैं। उससे पहले आपको मैं थोड़ा सा डिटेल में बताऊं तो जो पहले के जो टॉपिक्स मैंने कराए, जैसे यूरोप का विस्तार था जिसके अंदर में विजय और अधिग्रहण के थ्रू क्या हुआ, राज्य का निर्माण किया जाने लगा, या फिर प्रवासन या फिर आवासन के जरिए, ठीक है, राज्य का निर्माण हुआ। लोग एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हुए या फिर वहां पे जाकर रहने लगे, जिसके कारण से राज्य बना। या फिर साम्राज्यवाद जिसमें सीमा का विस्तार करके, ठीक है, जो अपनी राज्य की सीमा उस तरह से विस्तार करके साम्राज्य बनाए गए, ठीक है, राज्य बनाए गए। उपनिवेशवाद में क्या हुआ, किसी के ऊपर अपना आधिपत्य कायम करके, ठीक है, राज्य बनाए गए। उसी तरीके से इन सभी प्रक्रियाओं, चारों प्रक्रियाओं के बाद क्या हुआ, विउपनिवेशीकरण आया जिसके अंदर में उपनिवेशवाद का विरोध किया गया, साम्राज्यवाद का विरोध किया गया और स्वतंत्रता की मांग की जाने लगी। अब सपोज करो एक राज्य को स्वतंत्रता भी मिल गई, ठीक है, तो वो अब क्या करेगा, तो राष्ट्र राज्य का निर्माण करेगा। राष्ट्रीय मतलब क्या, एक तरह से राष्ट्रवाद की भावना से लेकर राष्ट्र लिया गया है जहां पे हम एक देश को इंपॉर्टेंस देते हैं। और राज्य व्यवस्था मतलब क्या, एक तरह की ऐसी व्यवस्था बनाना सुचारू रूप से जो चल सके, जहां पे सही प्रशासन व्यवस्था हो, जहां पे लोगों को अधिकार हो, जहां पे हर तरह से की चीजें की जा सकें, तो वहां पे राज्य राष्ट्र व्यवस्था के अंदर में रखा गया, ठीक है, समझ में आता है। मेनली यहाँ पे लोकतंत्र के बारे में फोकस किया गया, जहाँ पे लोगों को अधिकार मिले, ठीक है, उनके जीवन व्यापन का, कि किस तरह से वो जीवन व्यापन कर सकते हैं, किस तरह से वो आगे बढ़ सकते हैं, उसको लेकर यहाँ पे फोकस किया गया। इस चैप्टर के अंदर में मेनली चार टॉपिक के ऊपर में बात की जाती है। क्षेत्रीय विविधताओं के बारे में कि अलग-अलग जगह पर किस तरह की डाइवर्सिटी थी, विविधता थे, ठीक है, उसके बावजूद भी वो एक रूप हुए। जैसे बात करोगे तो इटली, इटली में कई जगह पे क्या था कि वो एकीकरण किया गया उनको, ठीक है, अलग-अलग ग्रुपों में बटे हुए थे, बाद में उसको जोड़कर एकीकरण किया गया, एक निर्माण किया गया। कई जगह पे विभाजन हुआ, जैसे आप फॉर एग्जाम्पल भारत का एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, तो भारत में से दो राज्य बने, ठीक है, दो अलग-अलग देश बने, जहाँ पे पाकिस्तान और बांग्लादेश मान के चलते हैं हम आज के समय में, दोनों तो एक ही टाइम में बना था, बट आगे चल के हम दो देश मान लेते हैं, पाकिस्तान और बांग्लादेश बना, ठीक है। उसी तरह से कई जगह पे एकीकरण हुआ जहाँ पे दो अलग-अलग देश जुड़ गए, क्योंकि वहाँ पर जो उनकी, अ, स्वार्थ था वो एक था, ठीक है, ये मान सकते हो, या फिर जो व्यवस्था थी वो एक जैसी की गई, ठीक है, उनका या सीमाकरण जो था, अलग-अलग जो परिस्थितियाँ थी उसके हिसाब से ये चीज़ें बनती हैं।
तो यहाँ पे क्षेत्रीय विविधता के ऊपर में जोर दिया गया, जिसके कारण से राष्ट्र राज्य का निर्माण होता है। आर्थिक व्यवस्थाओं के बारे में जोर दिया गया, जो आर्थिक परिस्थितियाँ थी, आगे बढ़ना, पूंजीवाद को अपनाना, ठीक है, पूंजीवाद के स्वरूप को आगे विस्तार करना, ठीक है, औद्योगिकरण को अपनाना, नई तकनीकों को अपनाना, ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे जोर दे रही थी। साथ साथ में साम्राज्यवाद, कई सारी सीमाएं जो थी राष्ट्र राज्य के अंदर में सीमाएं बढ़ रही थी या फिर कई सारी सीमाएं घटाई गई, ठीक है, तो यहाँ पर राष्ट्र राज्य का समर्थन या विरोध के कारण से भी ये चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। साथ साथ में इन सब चीज़ों के कारण से अंतर्राष्ट्रीय संबंध के ऊपर में भी इम्पैक्ट पड़ता है, तो वो भी यहाँ पर ऐड होता है। तो ऐसे ही इस चैप्टर में से कुछ खास क्वेश्चन बनता नहीं है, बट फॉर your information ये चीज़ें इसके अंदर में आती हैं और आप इसको कर सकते हो। नॉर्मली अगर इसमें से क्वेश्चन भी बनता है, ठीक है, तो राष्ट्र राज्य व्यवस्था क्या है वो बताइए। अलग अलग संदर्भों से क्वेश्चन पूछ सकता है कि आर्थिक संदर्भ में क्या है, साम्राज्यवादी के संदर्भ में क्या है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध के संदर्भ में क्या है, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है जहां पर आपको वो प्रॉपर उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है, समझ में आता है। इसमें यूनिट सिक्स के अंदर में अगले चैप्टर की अगर मैं बात करूँ तो इक्कीसवां नंबर का जो चैप्टर हमारा सेकंड है, इसके अंदर में कहते हैं कि बीसवीं शताब्दी की राजनीतिक प्रतिक्रिया क्या थी, प्रतिबिंबिताएं क्या थी। अब देखो ये जो बीसवीं शताब्दी की अगर मैं बात करता हूँ तो बीसवीं शताब्दी आप 1945 से लेके चलते हैं, ठीक है। 1945 में सबसे पहले कोल्ड वॉर, शीत युद्ध शुरुआत होता है, ठीक है, जहाँ से ये पूरा चैप्टर बनता है। इसके अंदर में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक बनेंगे, शीत युद्ध, गुटनिरपेक्ष, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, दो टॉपिक, जहां पर देखा जाता है कि पूरे विश्व के समक्ष में दो बड़े बड़े प्रतिनिधित्व बनकर आते हैं, दो पॉइंट केंद्र, जो पॉइंट ऑफ कैंटर सेंटर थे वो दो बन जाते हैं पूरे वर्ल्ड के, ठीक है। एक तरफ तो आपका यूएसएसआर हो जाता है, ठीक है, यूएसएसआर जो सोवियत संघ कहते हैं हम जिसको, और दूसरा यूएस हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये दो पॉइंट बन के आते हैं और दो शक्ति के केंद्र थे पूरी तरह से, ठीक है। यहाँ से शीत युद्ध का आरंभ होता है। तो शीत युद्ध होता क्या है, शीत युद्ध का क्वेश्चन बनता है और गुटनिरपेक्ष का क्वेश्चन बनकर आता है इस वाले टॉपिक में, ठीक है, इस चैप्टर के अंदर में। शीत युद्ध होता क्या है, तो दो या दो से अधिक देशों के बीच में रक्त रक्त रंजिश रहित जो युद्ध होता है, बिना खून खराबे का जो युद्ध होता है, जो मस्तिष्क के द्वारा लड़ा जाता है, ठीक है, उसको हम शीत युद्ध कहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। और गुटनिरपेक्ष क्या था कि जब दो शक्तियों का मतलब जो दो शक्तियों का चयन था, ठीक है, एक तरफ पूंजीवादी एक तरफ समाजवादी, ठीक है, दो महाशक्तियों के चयन के बीच में तीसरी जो रास्ता अपनाया गया उसको गुटनिरपेक्ष कहा गया। गुटनिरपेक्ष किसने अपनाया, ठीक है, तो जब नौ नव सर नव स्वतंत्र देश थे जो नए नए आज़ाद हुए थे, ठीक है, जो औपनिवेशिकरण के चंगुल से नए नए छुटे थे, जिसमें भारत भी आता है, ठीक है, अफ्रीका के कई सारे देश थे, तो उन सभी देशों के द्वारा, पांच मेनली देशों के द्वारा, ठीक है, गुटनिरपेक्ष को अपनाया गया, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत की गई, जिसके अंदर में ये कहा गया कि भैया हम शांति प्रस्ताव को रखते हैं और हाँ, ना मैं इसका समर्थन करूंगा ना मैं इसका समर्थन करूंगा, दोनों को लेकर चलूंगा, ठीक है, दोनों को लेकर आगे बढ़ेंगे, ठीक है, तो उसको गुटनिरपेक्ष कहा गया। उनको ये डर था कि अब कहीं यार मैं मान लो पूंजीवादी की तरफ जाऊँ, अमेरिका की तरफ, युद्ध हार गया तो फिर गुलाम बन गया, ठीक है, या फिर मैं रसिया की तरफ जाऊं फिर युद्ध हार गया फिर गुलाम बन गया, ठीक है, तो उसके कारण से उन्होंने अपने आप को अलग रखने का फैसला किया और अपने आप स्वतंत्रता को बनाए रखने का फैसला किया, ठीक है, एक तरह से मीडिएटर का काम किया जिसके अंदर में भारत भी शामिल था, ठीक है। आप कमेंट करके बताइएगा गुटनिरपेक्ष आंदोलन के अंदर में कौन कौन से देश, पांच जो फर्स्ट कंट्री थे वो कौन कौन से शामिल थे, वो आपको मुझे कमेंट करके बताइएगा। देखते हैं कितने बच्चों को पता है, ठीक है, समझ में आता है। तो इस वाले चैप्टर के अंदर मेनली दो टॉपिक आते हैं। अब मैं अगला तीसरा चैप्टर की बात करूं, एक ध्रुवीय विश्व और विरोधी धाराएं। इसके अंदर में दो टॉपिक बनते हैं कि एक ध्रुवीयता क्या है, ठीक है, एक ध्रुवता किस प्रकार से वर्ल्ड के अंदर में क्या था एक ध्रुवता। एक ध्रुवता की जब हम बात करते हैं तो उन्नीस सौ इक्यानवे से बात आता है। देखो शीत युद्ध का जो पूरा टाइम पीरियड था उन्नीस सौ पैंतालीस से लेकर नाइनटीन नाइन्टी वन तक रहा, ठीक है, और उन्नीस सौ इक्यानवे से एक ध्रुवीयता की शुरुआत होती है जहां पर यूएसएसआर का पतन हो जाता है और अमेरिका का एक ध्रुवीयता स्टार्ट होता है, जहां पर जो पावर का सेंटर था वो दो जगह से एक ही जगह पे शिफ्ट हो जाता है, अमेरिका में पूरी तरह से शिफ्ट हो जाता है। तो इसके ऊपर में एक क्वेश्चन बन जाता है और ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे अमेरिकी वर्चस्व को लेकर, वर्चस्व मतलब क्या होता है, दादागिरी, ठीक है। वर्चस्व को लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है कि वर्चस्व है क्या, अमेरिकी वर्चस्व है क्या, ठीक है। वर्चस्व मतलब क्या होता है, जब पावर का सेंटर एक हो जाता है, कोई दूसरा अपोनेंट नहीं होता है, ठीक है, और अपनी मर्जी से आप कुछ भी कर सकते हो, तो वो वर्चस्व को दिखाता है। तो अमेरिकी वर्चस्व को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है, एक ध्रुवीयता विश्व का विरोधी धाराएं के अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, समझ में आता है। ये पूरा ये टॉपिक यहाँ पे यूनिट सिक्स के अंदर में आपको पढ़ना है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। अगर कुछ कंफ्यूजन हो, कुछ समझ में ना आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। साथ साथ में दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। अगर वीडियो पर रिस्पॉन्स अच्छा रहेगा तो मैं आगे का जो यूनिट है उसको भी मैं समझा दूंगा फटाफट आपको। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.